था का थे रोब लीवन नमस्ते कैसे है आप जैसा कि आपको पता है कि मैं अपने गोवर ट्रिप में गया थ नृवयर मेshirt मैंने शुक्त आपकी किया उस पिछ मेरी रीडिंग नहीं आपाई मैंने पहले ही सारी रीडिंग गरदी थी और जटेन कि मैंने तो जो कि आप वापस जाके ßा मेरे सारी वीडियोज देख सकते हैं सारे वीडियोज लुवं मेरे नहीं गोण कर दिये थे वीडियो, व्लॉग, सारे मेरे चैनल्स पे मौझूद है, आप चाहें तो देख सकते हैं, बहुत ही खुबसूरत वीडियो है, प्लीज देखिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मैं फिर आपके पास वापस आ गया हूँ, अपनी रिडिंग्स लेकर, तो देखते हैं, आज एक छोटी सी रिडिंग करेंगे, बट मैं फुड़े ची आप से बात कर लेना चाहता हूँ, क्योंकि बापस आने से पहले, ये मेरा पहला वीडियो को, बापस आने के पात मेरा पहला वीडियो है, तब तक मैं सकार्ट शफल करता हूँ, तब तक दो चार बाते मै आपसे कर लेता हूँ, प्लीज मेरे चैनल को बढ़ावा दीजिए, काफी सारे सब्सक्राइबर जूड रहे हैं मेरे चैनल से, मैंने अपने डिली लाइफ, लाइफ, लाइफ स्टाइल को अपने चैनल पे उतारने की पूरी कोशिश की है, जिसमें मैं काफी हर तक सफल हु आप सारी चीज़ों की वीडियो में अपलोड करता हूँ, जो मैं रोज मरा पनी जिन्दीए में करता हूँ, लाइफ में करता हूँ, इसमें से टैरोट इक है, क्यों तो मैंने सीखा, को औरलाइन कोश किया, काफी रिसर्श किया, सो मुझे टैरोट करने में काफी अच्छा लगता है लोगों के बारे में बताने में आप लोगों के बारे में जो भी है बताने में अच्छा लगता है मेरे वीडियो ज्यादा लंबे नहीं होते हैं आपको पता है मैं काम से काम की बातें करता हूँ क्योंकि जयादा video लंबा करना से बहोर पुरियत भी होने लगती है so मैं 0.2.1 बातें बताना जयादा पसंद करता हूँ जयसा कि आप जानते हैं जो डिरोराद रेडिंग होती है वो बिलकुल जेनरल होती है कुछ resonate करे तो रखें और resonate ना करें तो जाने दें दिल पे मत नहीं है क्योंकि जो card बताता है वही मैं बताता हूँ आज मैं start कर रहा हूँ एक छोटी सी reading से बाकी फिर मैं upload करता रहूंगा अपनी readings होगे और एक बात तो मैं हमें साफ से कहता हूँ कि अगर मेरे बैग्ग्राउंड से कोई भी sound आ रहा है वाज आ रही है उस पर मेरा control नहीं है तो प्लीज उसे जाने दें general reading है देखें resonate करे रखें ना resonate करे जाने दें जो भी reading देख रहा है यह सिर्फ उनके लिए चाहे तो आप अपने friends के लिए किसी family members के लिए देख सकते हैं और यह कोई भी जेंटर बेस नहीं है कुछ भी जन्मने स्तिरीक पुरुस या किसी भी link के लिए ठाइए और कोई भी से देख सकता है तो आज पहला reading में नया साल की पहली reading है मेरी तो मैं आज शुरू कर रहा हूँ January 2023 के predictions in love and career हाला कि मैं December में लोड कर चुका हूँ काफी कुछ career love से related लेकिन अभी January शुरू हो चुका है first fix is going तो बाकी बचे वो दिनों के यह मैं कुछ prediction करता हूँ देखने कार्ड क्या पताते हैं and let's see and मैंने कुछ plans भी कर रखे हैं जैसे सारी positive star है यह glass के सो मैं ज्यादा कुछ रखता नहीं हूँ यहाँ पर बट मैं सोच रहा हूँ कुछ positive चीज़े और मैं add on करूँ तो समय time के साथ मैं कुछ ऐसी positive चीज़े यहाँ पर रखूँगा जिससे आपकी reading और resonate कर सके और मुझे जो भी angels हैं souls हैं gods हैं उनका support मिल सके सो अभी मैं त्यारी कर रहा हूँ बट अभी के लिए तो अभी मैं यहीं सही हूँ और जो भी है भगवान का शिर्वाद है god का शिर्वाद है अल्ला का शिर्वाद है कि मैं आपके लिए readings लाता रहूँगा और काफी कुछ मुझे add करना है so let's see अभी start करते हैं एक छोटी सी readings है so पहले मैं निकालूँगा love reading prediction निकालूँगा क्या prediction है क्या अभी इसमें current energy नहीं है इस reading में अभी मैं देख रहा हूँ predictions क्या-क्या है आपके love a career के लिए so पहले मैं love की reading करूँगा और छोटी सी reading है यह पहले मैं दो कार्ट निकालता हूँ love से related यह prediction क्या है आपके क्या स्थिती रहेगी love के मामले में and just give me two cards काफी सारे cards रहे हैं बट मैं दो ही लेना चाहता हूँ and just give me two cards what is predictions for lover for this month rest of this month give me two cards so पहला card queen of wands दूसरा card queen of cups बहुत अच्छे card आया है queen of wands queen of cups predictions काफी अच्छे है queen of cups यह बता रहा है कि आपको proposal मिल सकता है कोई marriage proposal भी हो सकता है कोई love proposal भी हो सकता है काफी अच्छे है gifts भी मिल सकते है और जो lovers decision नहीं ले पा रहे थे उन्हें clearance मिलेगा सब कुछ मिलेगा clearance मिलेगा और predictions तो काफी अच्छे बता रहा है और बापस कुछ लोगों के बापस आने की भी chances है और direct offer मिलने के chance love offer मिलने के chance है जो लोग भी आपको छोड़के गए है वो भी आ सकते है कोई नया offer भी मिल सकता है marriage proposal मिलने के पूरे chances है या किसी के marriage settlement हो सकते है या तो love मेरी हो सकता है नहीं तो घर की आपसी रजामंदी से arrange manage भी हो सकता है तो love के मामले में जो बाकी बच्चे हुए जन्वरी के दिन हैं काफी अच्छी prediction उसकी आ रही है Now देखते हैं career के मामले में क्या है आपके लिए career में क्या है आपके लिए देखते हैं let's see जन्वरी के बच्चे हुए दिनों में career में क्या है job में क्या है money क्या है overall क्या है दो card मुझे चाहिए so and just give me 2 cards 3-3 cards आ रहे हैं but यहां 2 cards already आ चुके हैं एक साथ 5 of wands 7 of pentacles career में कुछ संकर्स की स्थिती बन सकती है काफी प्रयास करना होगा काफी कोशिशें करनी होगी तब कहीं जाके आपको positive results मिल सकता है chances थोड़ी कम लग रहे हैं but 7 of pentacles से आपको predict कर रहा है कि आपने जो भी काम किया है जो भी मेहनत किया है आपने या money के लिए career के लिए job replacement के लिए बस आप सयम से काम ले और अपना मेहनत करके इंतिजार करें कि कुछ positive result आए सो अभी prediction यह है और इतरा से suggestions भी यह है कि संगर्स की स्तिति होगी लेकिन उससे बाहर आए और इंतिजार करें आपने जो मेहनत किया है हो सके January में नहीं तो February में इसका result मिल सकता है सो बहुत जादा positive card तो नहीं है career के लिए बट सांती बनाय रखें और patience से काम लें job replacement अगर चाहते हैं तो हो सकता है बट इस मत में तो नहीं career money में भी आने के chances थोड़े कम हैं बट यहां predictions and suggestions तो यही बता रहे हैं यह wait करें आपने अपना काम कर दिया है सो आप wait करें देखते हैं क्या वता है सो मैं एक छोटी सी reading लेकर आया था क्योंकि मेरी साल के पहली reading है सो मैं अभी बाती करने में काफी time चले गया जो कि जरूरी भी था बट एक छोटी सी reading को सुईकार करें मैं नेक्स reading अच्छी बड़ी बन आने वाला हूं और शोट्स भी होंगे सो अभी क्लिए तो इतना ही कीप सपोर्टिंग मी थायक्यू लुप ऌनुमाषिबा नुप वन्सेच संही ने